तो दोस्तों आज के इस video में हम बात करेंगे ऑथब्रिज कंपनी के background verification के बारे में। आप यहाँ पे ऑथब्रिज की बात कर लो, आई वेरीफाई की बात कर लो, एबीसी की बात कर लो, एक्स वाई जेड की बात कर लो। तो बेसिकली ये प्रॉपर video होने वाला है background verification के बारे में और इसमें मैंने और भी कई वीडियोस बनाए हैं, बट स्टिल मेरे पास सेम कमेंट्स आते हैं। इस वजह से मैं video वापस से बना रहा हूँ, क्योंकि हो सकता है वो वीडियोस बहुत पुराने हो गए हैं तो आपको सर्च रिजल्ट में नहीं मिल रहे हों या आपने वो नहीं देखे हैं। तो मैं आपको यहाँ पे जस्ट एक सिंपल प्रोसेस बता रहा हूँ background verification का। मैं आपको पर्टिकुलर किसी कंपनी का background verification Process नहीं बताने वाला। तो दोस्तों मैं बता दूँ कि background verification जो होता है वो उसके टू पार्ट्स होते हैं। First is pre background verification, second is post background verification. इसके बारे में हम डिटेल में बात करेंगे, बट पहले हम बात करते हैं background verification ज़रूरी क्यों है। तो background verification इसलिए होता है कि आप पे आप कंपनी के लिए लॉयल हो कि नहीं हो, आप आप कोई क्राइम करके तो नहीं आ रहे हो, आप इंडिया बेस हो, आउट ऑफ इंडिया हो, आपका एड्रेस कहाँ है, क्या है, अगर आप एक्सपीरियंस कैंडिडेट हो तो आपको वो प्रॉपर एक्सपीरियंस है कि नहीं है। तो मतलब आपका एक तरीके से वेरिफिकेशन होता है, जैसे आपका एक आधार कार्ड हो गया कि पूरा बायोडाटा होगा तभी आपका आधार कार्ड बनेगा। तो सेम वहाँ पे होता है कंपनी पे अप्लाई। तो इस वजह से वहाँ पे background verification इनिशिएट किया जाता है किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में। एंड मैं बता दूं, आपकी प्री जो background verification होता है उसमें आपके पर्सनल डॉक्यूमेंट्स होते हैं, आपका आधार हो गया, आपका पैन हो गया, आपका एड्रेस हो गया, या हो सकता है आपकी मार्कशीट हो गई, डिग्रीज हो गई। तो बेसिकली ये आपका हो गया प्री background verification में कि जहाँ पे कई कंपनीज पहले से कंडक्ट करा देती हैं, आपको offer letter दिया और आपको बोल देंगे कि ये डॉक्यूमेंट्स मुझे सबमिट कर दो। हो सकता है वो उस टाइम ही आपका background verification इनिशिएट करा दें। अगर उस टाइम नहीं हो रहा तो आप जब ज्वाइन करोगे उसके बाद तो हंड्रेड परसेंट होगा ही होगा। सेकेंड मैंने बात करी थी पोस्ट background verification के बारे में। तो पोस्ट background verification बेसिकली होता है आपका प्रोफेशनल डॉक्यूमेंटेशन या प्रोफेशनल background verification, जिसमें आपका एक्सपीरियंस हो गया, आपका offer letter हो गया, रिलीविंग लेटर हो गया, सैलरी स्लिप हो गई, एंड uh, आपका नेचर हो गया, बिहेवियर हो गया। तो ये बेसिकली uh, आते हैं under post background verification. Post background verification के अंडर जब ये आते हैं तो मीन्स कि आपका प्रोफेशनल हो गया वहाँ पे, जहाँ पे आपकी ये सारी चीज़ें चेक होती हैं और इसी को हम बेसिकली background verification बोलते हैं। तो अगर यहाँ पे क्या है, जब प्रोफेशनल होता है, कुछ भी आपने फेक किया हुआ है और वहाँ से अगर background verification आपको नहीं मिला तो आपका background verification कैंसिल हो जाएगा। मान लो आप एबीसी कंपनी में जॉब कर रहे थे, आपने एक्स वाई जेड कंपनी में स्विच किया एंड वो एक्स वाई जेड कंपनी ने अगर background verification किया एबीसी कंपनी के पास, अगर आपका background verification पे मेल पे नहीं आया, अगर इनकेस उन लोगों ने फिजिकली विजिट किया background verification के वेंडर्स ने, वो कंपनी अगर वहाँ पे एग्जिस्ट नहीं करती हुई तो आपका background verification कैंसिल हो जाएगा।
दोनों केस में अगर किसी में से कोई एक चीज़ उनको मिल जाता है, अगर इन केस मेल पे भी रिप्लाई आ जाता है कि हाँ this person was working with us from till date to till date as a जो आपका प्रोफाइल होगा, अगर इस तरीके से उनको ऑन मेल मिल जाता है रिप्लाई तो आपका background verification क्लियर हो जाता है। तो यहाँ पे सिर्फ एक ही सबसे बड़ा पॉइंट होता है background verification का, जो प्रोफेशनल होता है, जो पोस्ट होता है, उसमें आपकी प्रीवियस कंपनी से background verification होना ज़रूरी है। और लास्ट टू कंपनीज का कंपनी जो वेंडर होते हैं, लास्ट टू कंपनीज का background verification वो करते ही करते हैं। तीसरी, चौथी, पांचवी कंपनी पे वो उन पे डिपेंड करता है कि उनको background verification करना है कि नहीं करना, बट लास्ट दो कंपनीज का background verification होता ही होता है। तो आप कुछ भी ऐसा सोच रहे हो कि नहीं हम फेक लगा देंगे, कोई दूसरी कंपनी बता देंगे, कोई तीसरी बता देंगे, सैलरी कुछ कर लेंगे, तो ऐसा कुछ भी नहीं। उनको सैलरी भी पता चल जाती है कि भाई इस बंदे को इतनी मिल रही थी। कई बार कंपनी डिस्क्लोज अगर कर देती है तो वैसे वैसे तो कंपनी कभी सैलरी डिस्क्लोज नहीं करती है आपकी, अगर इन केस कर दिया तो उनको पता चल जाएगा और आपका background verification हो जाएगा कैंसिल, और that's it, आपको मिल जाएगा टर्मिनेशन, या हो सकता है कंपनी बोले आप रिजाइन डालो। तो बस आज की video में इतना ही। video अगर अच्छा लगा तो लाइक शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मेरा नाम है शुभम, मैं मिलता हूँ नेक्स्ट video में। Till then have a great moment and don't forget to like share and subscribe. Thank you so much for coming here.